Good evening friends, स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम सवाल तमारा में। आज हमारे सामने प्रसिद्ध डॉक्टर dr.Kaajal Mangukiya, जो इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट हैं, वो आपके सामने कुछ क्वेरीज आपकी पूरी करेंगी। आज का हमारा टॉपिक है birth defects. मैम, आजकल की इस लाइफ में आजकल जो प्रेगनेंसी होती है ये सब में हम देखते हैं कि कुछ ऐसे स्पेशल टेस्ट आए हैं जो डॉक्टर्स अब पेशेंट्स को स्ट्रेस करते हैं कि आपको ये कराना ही कराना है, क्योंकि आजकल birth defects बहुत देखने को मिले हैं। तो मैम आप उसके बारे में कुछ बताएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता कि birth defects में कौन से टेस्ट कराने चाहिए और कौन से नहीं।
यस यस, सो पहले तो कंजेनाइटल birth defects, पहले के ज़माने में ऐसे था कि सोनोग्राफी की व्यवस्था नहीं थी, सोनोग्राफी मशीन्स नहीं थे, आ, या तो उसकी अवेलेबिलिटी जो है वो मेट्रो सिटीज़ में ही थी। सो जो छोटे-छोटे सेंटर्स हैं या तो गांव वगैरह है वहाँ पे सोनोग्राफी अवेलेबल नहीं थी। ब्लड टेस्ट जो होते हैं वो भी बहुत लिमिटेशंस में होते थे। लेकिन आजकल अपने पास सोनोग्राफी जो है वो भी इजीली अवेलेबल है और सोनोग्राफी के माध्यम से कंजेनाइटल birth defects है उसे हम अर्ली डायग्नोसिस कर सकते हैं। काफ़ी बार हम इन यूट्रो, जैसे हम फीटल मेडिसिन स्पेशलिस्ट जो रहते हैं कि यूट्रस के अंदर ही जब भी बच्चा है तभी ही उसकी ट्रीटमेंट भी पॉसिबल हो सकती है। सो डायग्नोसिस तो हो ही जाता है, ट्रीटमेंट भी अगर मदर के वोम में बच्चा है तभी उसकी ट्रीटमेंट भी अगर हो जाती है तो I think यह एक वरदान रूप है अब सबके लिए, पेशेंट के लिए भी और डॉक्टर्स के लिए भी। और अपने पास काफ़ी सारे टेस्ट है, जैसे normally first trimester anomaly scan जो होता है that is a level one sonography, NT scan कहा जाता है, जिसमें नकल थिकनेस मेजर की जाती है। सो नकल थिकनेस अगर मोर देन थ्री टू थ्री पॉइंट फाइव M M से ज़्यादा होती है तो यह बच्चे को कंजेनाइटल birth defect आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आ, या तो हम जो बोलते हैं कि ट्राइजोमी ट्वेंटी वन वगैरह के रिस्क ज़्यादा होते हैं। और यह रिपोर्ट के बाद डबल मार्कर टेस्ट किया जाता है। सो डबल मार्कर का जो रिपोर्ट होता है उसमें जो कंसीडर करते हैं मदर की एज, उसमें एक ग्राफ जो आता है, जो ग्राफ हम रीड करते हैं स्पेशली उसमें मैटरनल एज और उसमें रिस्क कितना है उसको हम फ्लो चार्ट बनाते हैं। तो उसका जो कट ऑफ होता है कि अगर one is to two fifty के ऊपर आता है If it is less than one is to two fifty तो कंजेनाइटल birth defect के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसमें trisomy twenty one, trisomy eighteen and trisomy thirteen इसका कैलकुलेटेड रिस्क आता है। सो, यदि यह टेस्ट तीन महीने पे ही हो जाती है, अगर कुछ डिफेक्ट आता है तो उसे हम कंफर्म करके अर्ली टर्मिनेशन कर सकते हैं, ताकि ऐसा जो डिफेक्ट वाला बच्चा है वह इस दुनिया में आए ही नहीं, क्योंकि मदर अगर नौ महीने तक बच्चे को पेट में रखेगी और डिलीवरी के बाद अगर पता चलता है कि यह बच्चे को ये डिफेक्ट है या तो बच्चा सर्वाइव नहीं कर पाता है, तो इट इज़ वेरी लेट, क्योंकि मदर को भी एक साइकोलॉजिकली ट्रॉमा पहुंचता है, प्लस फिजिकली भी अगर नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो ठीक है, लेकिन अगर सिजेरियन होता है तो वो यूट्रस के ऊपर कट होता है और उसको आगे जो प्रेगनेंसी है उसमें लिमिटेशंस आ जाते हैं, क्योंकि हम लोग more than two caesarean generally advise नहीं करते हैं। तो अगर एक बच्चा डिफेक्ट वाला है और ऐसा सीजर से अगर उसको लेना पड़ा तो मदर के लिए फर्दर फ्यूचर प्रेगनेंसी में भी लिमिटेशंस आ जाते हैं।
मैम बेसिकली ये birth defects आजकल इतने पाए क्यों जाते हैं? मतलब पहले के कंपैरेटिवली अब ऐसा क्यों है कि birth defects ज़्यादा क्वांटिटी में, मतलब उसकी रिपोर्ट्स भी बहुत होती हैं, ऐसा कोई स्पेशल रीज़न है?
यस, यह जो क्वेश्चन है काफ़ी हमारे पेशेंट्स भी पूछते हैं कि मैम ऐसा क्यों होता है। तो पहले तो आ, जैसे मैंने बताया कि सोनोग्राफी की सुविधा ही इतनी अवेलेबल नहीं थी, सो ऑब्वियसली डायग्नोसिस तो दूर की बात थी, जब सोनोग्राफी ही नहीं हो पाता था तो उसका निदान कैसे होगा। अभी आजकल सोनोग्राफी की सुविधा आ गई है और इस वजह से हम सारे पेशेंट को, कोई भी एंटीनेटल पेशेंट है, प्रेग्नेंट महिला है, उसका तीसरे महीने पे सोनोग्राफी आवश्यक होता है, मस्ट होता है। तो जैसे जैसे रिपोर्ट करेंगे तो अपने को पता चलेगा कि इसका इंसिडेंस इतना ज़्यादा है। तो इट इज़ पर से कि अपने पास जो डायग्नोसिस मोडालिटीज़ हैं, सोनोग्राफी की अवेलेबिलिटी की वजह से इसका डायग्नोसिस हो रहा है और हमें ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा हम कंजेनाइटल birth defect के पेशेंट्स देख रहे हैं। पहले के ज़माने में भी इतने ही शायद पेशेंट्स रहेंगे, शायद इससे ज़्यादा रहेंगे, लेकिन पता नहीं लगा है अपने को क्योंकि अपने पास डायग्नोस्टिक मोडालिटीज़ अवेलेबल नहीं थे।
मैम अगर कोई पेशेंट जो तीन महीना क्रॉस कर चुका है और उसने अपना कोई डबल मार्कर नहीं कराया, तो कोई और तरीका है कि जिससे हम इस birth defect को पहचान सकें?
यस, काफ़ी बार ऐसा होता है कि पेशेंट तीन महीने तक हॉस्पिटल नहीं आता है। काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि पाँचवें महीने पे हॉस्पिटल में नाम लिखवाना चाहिए। काफ़ी पेशेंट इवन सातवें महीने पे भी आते हैं कि हमारे ज़माने में तो सातवें महीने पे हम जाकर हॉस्पिटल में नाम लिखवाते थे। तो यदि कोई पेशेंट पाँचवें महीने पे आता है या तो ऑन एन एवरेज सोलह से बीस हफ्ते के बीच में आता है तो वो सेकेंड ट्राइमेस्टर अनोमली स्कैन कर सकते हैं और उसके बाद उनका क्वाड्रिपल मार्कर ब्लड टेस्ट भेज सकते हैं, जिसमें हमें सेम जो मैंने अभी बताया डबल मार्कर में वैसे ही ग्राफ प्लॉट करते हैं और उसमें जो कट ऑफ वैल्यू है उसके ऊपर अगर आता है ग्राफ में तो उनको हाई रिस्क एज ग्रुप माना जाता है और यह बच्चे में डिफेक्ट आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ऐसा वह रिपोर्ट की मदद से हमें पता चल सकता है। तो यदि एबनॉर्मल क्वाड्रिपल मार्कर टेस्ट आता है तो उसे हम अगेन एक कंफर्मेशन ले सकते हैं विद द एमनियोसेंटेसिस, और अगर डिफेक्ट है तो यह बच्चे को फिर टर्मिनेशन की एडवाइस दी जाती है।
ओके मैम। मैम एक पेशेंट है जिनकी एज थर्टी एट ईयर्स है, तो आ, कुछ लोगों की ये क्वेरी है कि क्या जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है तो क्या हमारे में हमारे आने वाले बच्चों में birth defect ज़्यादा पाए जाते हैं?
यस, जैसे अभी जो रिसर्च हुआ था उसमें है कि अगर 25 या तो 30 इयर्स के पहले अगर आप कंसीव कर लेते हो तो आपको birth defect के चांसेस बहुत कम होते हैं। रीज़न एक ही है, जैसे बीइंग अ आईवीएफ स्पेशलिस्ट मैं यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि हम जो 25 साल के पेशेंट है उसमें भी आईवीएफ करते हैं तो हम देखते हैं कि जो एग्स की क्वालिटी होती है वो हमेशा हेल्दी एग्स की क्वालिटी ज़्यादा मिलती है। जैसे जैसे एज बढ़ती है, अगर कोई पेशेंट का 25 इयर्स में आईवीएफ होता है, किसी का 35 में होता है, तो जो 35 वाला पेशेंट है उसमें क्वालिटी ऑफ the oocyte जो है वो कॉम्प्रोमाइज होती है। तो यही एक रीज़न है कि after the age of 30 या तो 35 के बाद कंजेनाइटल birth defect आने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
मैम अगर एक बच्चे में डाउन सिंड्रोम पाया जाता है तो क्या उन पेरेंट्स के अगले बच्चे में डाउन सिंड्रोम की पॉसिबिलिटी हंड्रेड परसेंट है या कुछ उसमें ऐसा है कि नहीं भी हो सकता है?
यस, अगर फर्स्ट बच्चे में डाउन सिंड्रोम आया है तो दूसरे बच्चे में भी आ, इसका हम जो बोलते हैं कि अगर आप प्री कंसेप्शन काउंसलिंग के लिए आते हो before the conception, so we have a facility of IVF जो हम करते हैं टेस्ट ट्यूब बेबी, तो इसमें अपने पास पीजीडी जो डायग्नोस्टिक टेस्ट होते हैं, प्री नेटल जेनेटिक डायग्नोसिस, जिसमें कौन से एम्ब्रियोज यूप्लॉइड है और कौन से एम्ब्रियोज एनुप्लॉइडी है। तो जो एनुप्लॉइडी है यानी डिफेक्ट वाले जो है, जैसे आपने बताया कि प्रीवियस बच्चे में डाउन सिंड्रोम है, तो उसमें अपने को पूरा उनका जेनेटिक टेस्ट करते हैं और अगर डाउन सिंड्रोम वाले जो एम्ब्रियोज है, जो एनुप्लॉइडी एम्ब्रियोज है, उसे हम डिस्कार्ड कर देते हैं और जो यूप्लॉइड एम्ब्रियोज है यानी कि नॉर्मल एम्ब्रियोज है उसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं। सो अगर फर्स्ट बच्चे में डाउन सिंड्रोम आया है तो दूसरे बच्चे में डाउन सिंड्रोम हम रोक सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं with the help of IVF and PGT की मदद से यह कर सकते हैं। और इम्पॉर्टेंट जो है कि पेशेंट को फॉर एग्जांपल पेशेंट कंसीव करने के बाद हमारे पास आता है तो क्या अगर पेशेंट कंसीव करने के बाद आता है तो नाइन टू इलेवन वीक्स के बीच में कोरियोनिक विलस सैम्पलिंग होता है, जिसमें से बच्चे का जो टिश्यू होता है अंदर से उसी को हम बायोप्सी करते हैं और उसको कैरियोटाइपिंग के लिए भेजते हैं। और उसमें भी अगर डाउन सिंड्रोम का रिपोर्ट पॉजिटिव आता है तो हम उसे अर्ली टर्मिनेशन कर सकते हैं। सो ये अलग अलग सिनारियो है। अगर पेशेंट चौथे महीने के आजू बाजू आता है तो सोनोग्राफी तो होता ही है, अगर उसमें कुछ भी डाउटफुल लगता है तो we can go for quadruple marker test and amniocentesis and karyotyping करवा सकते हैं उसकी for the final confirmation. If the report is normal, patient continue कर सकता है प्रेगनेंसी। अगर वह रिपोर्ट में डाउन सिंड्रोम या तो और कोई डिफेक्ट के चांसेस है तो उसे टर्मिनेशन एडवाइस कर सकते हैं।
मैम, birth defects में एक लास्ट सवाल और है जो बहुत लोगों के मन में क्वेरी है। जब भी पेशेंट आता है तो सब गायनेकोलॉजिस्ट मैम अल्ट्रा अपनी बेसिक अल्ट्रासाउंड करते हैं, तो आजकल पेशेंट कहता है कि अरे अल्ट्रासाउंड करना पड़ेगा, ये तो बहुत नुकसानदायक है।
सोनोग्राफी।
तो मैम ये लोगों में बहुत ज़्यादा मिथ है, तो आप थोड़ा उनका माइंड क्लियर करिए कि ये सोनोग्राफी से उनको birth defect होते हैं या नहीं होते।
यस यस, काफ़ी बार मैंने भी देखा है कि पेशेंट्स के जो मदर इन लॉ है या तो मदर है कि मैम हमारे समय पे तो जैसे रूटीन जो चार सोनोग्राफी होती है और रूटीन पेशेंट जब भी आते हैं तो हम उनका स्क्रीनिंग टेस्ट करते हैं। सो मैम बार बार सोनोग्राफी नहीं करवानी चाहिए क्योंकि बच्चे को सोनोग्राफी के जो रेज़ होते हैं वह नुकसान करते हैं और बच्चे को डिफेक्ट आने के चांसेस होते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो भी साइंटिफिक मोडालिटीज़ है जैसे सोनोग्राफी है, यह सारे मोडालिटीज़ जब भी मार्केट में आते हैं तो काफ़ी सारे रिसर्च वगैरह होकर आते हैं, काफ़ी सारे क्लिनिकल ट्रायल्स वगैरह होकर आते हैं और यह जो सोनोग्राफी के जो अल्ट्रासोनिक रेज होते हैं वो बच्चे को नुकसान नहीं करते हैं। हालांकि वह बच्चे में कोई डिफेक्ट नहीं है, उसके डायग्नोस्टिक पर्पस के लिए यूज़ किए गए हैं। सो आप ही सोचो कि अगर कोई चीज़ अपने निदान के लिए हम यूज़ कर रहे हैं तो वह हार्मफुल कैसे हो सकता है। यस, I can understand कि जैसे सीटी स्कैन है, एमआरआई है, वह नुकसान कर सकता है। तो जो भी प्रेग्नेंट महिला है उसको हम अनलेस कोई इमरजेंसी ऐसी है तो ही सीटी स्कैन एडवाइस करते हैं। जनरली प्रेग्नेंट महिला को सीटी स्कैन या एमआरआई का एक्सपोजर नहीं दिया जाता है, लेकिन ultrasonography is a safe option during pregnancy.
Ma'am, हम सोनो जब अपनी प्रेगनेंसी में हमारे कुछ पाँच छः सोनोग्राफी बेसिक होते हैं, तो प्लीज़ आप हमारे व्यूअर्स को एक थोड़ा सा प्रोटोकॉल समझा दें कि वो अगर किसी आ, मतलब ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे गायनेक्स बहुत अवेलेबल है कुछ, तो उन्हें कुछ बेसिक एक नॉलेज होनी चाहिए कि उनको कौन से महीने में कौन सी सोनोग्राफी करानी है। और एक एनामली स्कैन भी होता है तो उन्हें ये भी नहीं पता कि एनामली होता क्या है, तो आप एक छोटा सा उनको एक पैटर्न बता दीजिए ताकि वो ये चार पांच सोनोग्राफी ज़रूर कराएं।
Yes यस यस जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं उनको एंटीनेटल फेज जो है उनका, उसमें स्पेशली यह चार सोनोग्राफी कंपलसरी करवाना चाहिए। First at twelve to fourteen weeks, जिसे हम फर्स्ट ट्राइमेस्टर या तो लेवल वन सोनोग्राफी या तो एंटी स्कैन कहते हैं। दूसरा आपका जो सोनोग्राफी आता है on an average seventeen to twenty weeks के बीच में, जिसे हम सेकेंड ट्राइमेस्टर अनोमली स्कैन कहते हैं। तीसरा आता है three D four D sonography, जो आप ऑलमोस्ट 24, 23 टू 25 वीक्स के बीच में करवा सकते हैं। चौथा आता है आपका एट्थ मंथ पे sonography, that is for the overall fetal wellbeing and colour Doppler sonography, जिसमें 32 वीक्स के अराउंड यह सोनोग्राफी किया जाता है। तो यह जो चार सोनोग्राफी है यह कंपलसरी जो भी प्रेग्नेंट महिला है वो अपने लिए करवाएंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि एक तो है कि कंजेनिटल अनोमलीज अगर है तो उसका डायग्नोसिस अर्ली हो सकता है, और दूसरा है कि अगर मदर को प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन है तो या तो बच्चे में आईयूजीआर वगैरह है, तो यह सारे डायग्नोसिस अगर सोनोग्राफी होते हैं तो इजीली पिकअप हो जाते हैं और उसकी ट्रीटमेंट अकॉर्डिंगली हो सकती है।
मैम, क्या ऐसा भी पाया जाता है कि कभी अगर एनामली स्कैन में किसी बच्चे को कुछ कंजेनाइटल हार्ट डिजीज़ मिलती है तो क्या हमेशा बच्चे को टर्मिनेट कराना ही इसका सोल्यूशन है, या कुछ ऐसे डिजीज़ हैं जिसका आगे birth होने पे उनकी कोई बच्चे की सर्जरी या कुछ ऐसा प्रोग्नोसिस है मैम?
यस, birth defect जो है हार्ट, हार्ट में जो डिफेक्ट आती है that is the most common structural anomalies जो पाई जाती है, और उसमें भी वीएसडी करके जो होता है वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, यानी कि जो लोअर चेम्बर्स जो है हार्ट के उसके बीच में there is a connection, there is a hole in between the lower last two chambers. So VSD जो है बहुत ही कॉमन heart defect है और मेजोरिटी केसेस में वीएसडी जो है अगर स्मॉल है तो वो ऑटोमेटिक क्लोज हो जाती है, अगर लार्ज वीएसडी है तो उसे आफ्टर birth सर्जरी का ऑप्शन दिया जाता है और सर्जरी करना ही पड़ता है ऐसे केसेस में। लेकिन अगर कॉम्प्लेक्स birth defects है, यानी कि एएसडी भी है, यानी कि जो अपर चेम्बर्स है उसमें भी होल है, लोअर चेम्बर्स में भी है, और मेजर कॉम्प्लेक्स heart defects जिसे हम कहते हैं यह यदि है तो यह बच्चे का सर्वाइवल बहुत ही कम रहता है और ऐसे बच्चे को termination is a better option rather than delivery होने के बाद फिर वो बच्चा within you know twenty four to forty eight hours वो बच्चा uh, अपनी धड़कन छोड़ देता है। So rather than going up to nine months it is better कि उसका डायग्नोसिस हो जाता है तो वही समय पे उसको टर्मिनेट करना चाहिए।
Thank you ma'am. Ma'am, एक लास्ट क्वेश्चन बस आपसे पूछना चाहूँगी। एक व्यूअर ने लिखा है कि हम अगर डबल मार्कर ना करा के एन आई पी टी डायरेक्ट करा लें तो क्या ये हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगा?
यस, एन आई पी टी जो है आ, उसकी जो सेंसिटिविटी है वो ऑलमोस्ट 95% बताया जाता है कि 95% तक उसकी सेंसिटिविटी है। So you can directly go for N I P T also. And अगर आपको लगता है, सो आइडियल हम जो प्रोटोकॉल फॉलो करते हैं that is N T scan followed by double marker test, और अगर कुछ डिफेक्ट वगैरह के चांसेस लगते हैं तो then we do advised N I P T also. So अगर किसी को चाहिए कि डायरेक्टली एन आई पी टी करवाना है तो वह भी आप करवा सकते हैं, क्योंकि उसके भी सेंसिटिविटी इज़ अप्रॉक्सीमेटली 95%।
Okay, thank you ma'am. इस birth defect के टॉपिक में व्यूअर्स आपने जो भी आपकी क्वेरीज हों प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में दीजिए, तो काजल मैम आपको बहुत शॉर्टली इस, इन सब क्वेश्चंस का आंसर देंगी। और थैंक यू, आपने हमारा ये प्रोग्राम देखा। फिर हम रात के आठ बजे बुधवार को सवाल तमारा में आपसे मिलेंगे। Thank you.